हाई फ्रेंड्स आपके अपने यूटूब चनल ग्यानकी दिपकमा स्वागत है दोस्तों यह हमारा मस्रम के कंपोस्ट है अब यह आपको दिखाए दे रहे होगी दोस्तों इसमें से बाप उठ रही है और इस तरह से बाप उठे तो समझ लेना मस्रम के कंपोस्ट अच्छे अब बन रही है और यह काफी गरम भी होती है यह से इसलिई का गरम हुना बहुँत जरूरी है अगर गरम नहीं होगी तो कंपोस्ट मीं से बाप नहीं बढूंदी और कंपोस्ट अच्छी नहीं बनेगी इस तरह किसे अच्छे गमपोस्ट बनेगी तो ही सब्सक्त dus. लिए देख सकते हैं भाब उटते हुए अभी लाइट आई है इसलिए थोड़ा कम दिख रहा है फिर भी हम कोशिज कर रहे हैं आपको दिखाने की इस तरह से भाब उट रही है इसका मतलब है टेम्पोस्ट अच्छी बन रही है और इसका रिजल भी बहुत अच्छा आएगा देख सकते हैं इस तरह से बिल्कुल गरम होना चाहिए इसके अंदर लागवाव 17-80 टेमपरेचर होना चाहिए अगर टेमपरेचर इतना नहीं हुआ तो आपकी कमपोस्ट ज्यादा देरह बन सकती है ज्यादा अच्छी नहीं बनेगी तो ज्यादा दिन नहीं चलेगी झाल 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